Sambit Patra, अब जरा आपको लेकर आ रहा हूं चर्चा में। कितनी जगहों पर ऐसे मामले हो जाते हैं जहां कोई पूर्व सैनिक निशाने पर आ जाता है, उनमें से कितनी बार रक्षा मंत्री फोन करके संवेदना जताते हैं, हालचाल पूछते हैं और बताते हैं कि आपको न्याय की गारंटी मैं देता हूं?
जी। देखिए रोहित जी, पहले तो मैं इससे पहले कि कुछ बोलूं, मैं वो कार्टून दिखाना चाहता हूं जिस कार्टून को आदरणीय मदन शर्मा जी ने फॉरवर्ड किया था व्हाट्सएप में और जिसके कारण आज इनकी इस प्रकार से गंभीरता से पिटाई हुई है, उनकी तबीयत ठीक नहीं है। ये वो कार्टून है, आप देख सकते हैं। और मैं मदन जी के साथ खड़े होकर ये लोकतंत्र की दुहाई देता हूं और लोकतंत्र को बचाने के लिए आप मेरा ट्विटर देख सकते हैं। मैं अभी ये ट्वीट कर रहा हूं कि ये कार्टून मैं भी ट्वीट कर रहा हूं, मैंने ट्वीट कर दिया है। और मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि जो आपके व्यूअर्स हैं वो सभी लोग इस कार्टून को ट्वीट करें, क्योंकि आप लोग कहते हैं ना हमें लोकतंत्र के साथ खड़ा होना है, हमें संविधान बचाना है। अगर इस कार्टून को ट्वीट करने के लिए मेरी आंख को लाल कर देंगे, मेरे को ऐसे मारा जाएगा कि मेरी जीवन भी निकल सकती है, मैं पूरे हिंदुस्तान को कहूंगा कि इस कार्टून में ऐसा कुछ नहीं है। आप याद करिए बाला साहब ठाकरे, जिनकी संतान आज अपने आप को शिव सैनिक कह रही है, बाला साहब ठाकरे एक कार्टूनिस्ट थे। 1945 से 1960 तक लगभग वो कार्टूनिस्ट थे। मार्मिक में वो कार्टून बनाते थे, उससे पहले फ्री प्रेस जर्नल में वो कार्टून बनाते थे। कार्टूनिस्ट से उन्होंने पूरे महाराष्ट्र की राजनीति को बदला। और आज मैं इस कैंपेन को I stand with Madan Sharma, और हर हिंदुस्तानी इस कार्टून को ट्वीट करे, फेसबुक में डाले, इसको व्हाट्सएप में फॉरवर्ड करे, ताकि ये जो लोकतंत्र की हत्या करने की कोशिश की जा रही है महाराष्ट्र में, इस हत्या को हम रोक सके। नंबर एक। नंबर दो, यहां पर तिवारी जी बैठे हैं। तिवारी जी ने कहा मैं अनकंडीशनल अपॉलोजी दे रहा हूं। अच्छा है, मैं स्वागत करता हूं कि कम से कम तिवारी जी ने कम एक परिपक्वता तो दिखाई, किंतु मुझे तिवारी जी एक आधिकारिक प्रवक्ता नहीं है, ये पार्टी के प्रवक्ता नहीं है। हां, अगर Sanjay Raut आके कान पकड़ के माफी मांगते कि मुझसे गलती हो गई, मैंने हरामखोर कहा, मुझसे गलती हो गई, मैंने Kangana Ranaut के रनावत के पिता के ऊपर कहा कि अगर तुम्हारा बाप भी होगा तो बाप को लेकर आओ Mumbai में, फिर दिखाते हैं Mumbai क्या है। अगर Sanjay Raut कहते कि हां मेरे से गलती हो गई, मैं कान पकड़ता हूं, मैंने कहा था हम जबड़ा तोड़ देंगे, मेरे से गलती हो गई, मैंने सामना में लिखा उखाड़ दिया, मेरे से गलती हो गई, मैंने सामने में सामना में लिखा कि पानी के अंदर रह के मगर से बैर नहीं करते हैं, तो तो कुछ माना जा सकता था। नहीं तिवारी जी, हंसने का विषय नहीं है। तिवारी जी, ये उंगली ऐसे ऐसे करके हंसने से कुछ नहीं होता है। तिवारी जी, आप लोग जिस प्रकार से डंडा ऐसे ऐसे करके उन लोगों के ऊपर डंडा बरसा रहे हो, मैं पूछता हूं महाराष्ट्र में ये क्या हो रहा है? महाराष्ट्र में ये क्या हो रहा है?
अरे भाई देखो देखो,
जुबान खोलने पर घर तोड़ा जा। एक सेकंड तिवारी जी, एक सेकंड, एक सेकंड, मैंने आप अभी उंगली उठा के रखो, मैं बोलूंगा।
मैं मैं तुम मैं ना।
महाराष्ट्र में ये क्या, अभी उंगली उंगली उठा के रखो।
तुम मुझे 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 कल तुमने रा, राजेश खन्ना कह दिया, आप मुझे उल्टा सीधा कहते हो, मेरी बात सुनना पड़ेगा।
नहीं नहीं, आप अभी आप आपको राजेश खन्ना नहीं कहा, अरे आपको राजेश खन्ना नहीं कहा है भैया, आप आप चलो, आपको राजेश खन्ना किसने कहा?
क, कल कल कहा था ना राजेश खन्ना है, उल्टा देख रहे हैं, उसको भी बोलते हो तुम।
आप, आप मन में से खुशफहमी मत पाल। अरे वो मैंने संजय जी को कहा था, वो दूसरे प्रवक्ता हैं, उनको कहा था। आप इतना खुशफहमी में बड़ा राजेश खन्ना सोच रहे हैं, इतना हैंडसम नहीं हो राजेश खन्ना। अब बैठो, मेरी बात सुनो आप ध्यान से। महाराष्ट्र में ये क्या हो रहा है?
नहीं नहीं, तुमने राजेश खन्ना का अपमान किया।
जुबान खोलने पर घर, ओफो भगवान, रोहित जी कहां से लाए हैं इसको? अब रुक जाइए, अब साहब रुक जाइए। महाराष्ट्र में ये क्या हो रहा है?
अरे भाई, तुम्हारे IT cell मेरा मजाक उड़ा रहा है, तुम्हारा IT cell मेरा मजाक उड़ाता है।
जुबान खोलने पर घर तोड़ रहे, जुबान, सर मैं बो, सर आप मजाक उड़ाने लायक नहीं हो सर, आप प्लीज बैठ जाओ, आप नॉटी हो बस, आप मजाक उड़ाने लायक नहीं हो। अब हो गया, अब अब बैठ जाइए सर।
देखो तुम नॉटी नॉटी बोलते हो ना, तो naughty naughty debate of the year का अवार्ड तुमने जीता है।
हाँ तो क्या हो गया? तो तो क्या हो गया? आप नॉटी हैं, नॉटी हैं तो इसमें आप इतना बुरा क्यों मान रहे हैं? अब आप, आप प्लीज लेट, मुझे विषय से भटकना नहीं है, मुझे आपसे उलझना भी नहीं है सर।
अब तुम है ना मुझे बार बार मुझे बार बार हरामखोर बोलना चाहते हो, हरामखोर बोलना चाहते हो और नॉटी बोलते हो।
आप मेरे, आप मेरे बुजुर्ग हैं सर, आप मेरे, आप मेरे नहीं, आप मेरे बुजुर्ग हैं, आप मेरे,
अरे तुम मुझे हरामखोर बोलना चाहते हो और नॉटी बोलते हो।
अच्छा आपके तो वहां, अच्छा मतलब ये तो कमाल हो गया।
तुम तुम है ना संदीप पात्रा जी, तुम है ना मेरे बेटे तरीके हो और तुम है ना अभद्र भाषा बोलते हो।
ये तो आप, आप ही के Sanjay Raut ने बताया था कि आप, आप नहीं नहीं मतलब हराम, हाँ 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 तो बेटे जैसे है तो आप शांति से बैठो ना, बेटे को बोलने दो। तो क्यों क्यों अच्छा मैं नॉटी बोला तो आप हरामखोर समझ गए, ये तो बड़ा कमाल की बात है।
अरे नहीं, अरे जब Sanjay Raut ने बोला हरामखोर यानी नॉटी, तो तुम उस दिन से नॉटी बोल रहे ना।
अब आप शांति से बैठो, मतलब बहुत बुद्धिमान हो आप। नहीं आप बुद्धिमान हो जो आप सही समझ गए, आप मुझे बोलने दिया जाए। हाँ
और Sanjay Raut सरकार का हिस्सा नहीं है, Sanjay Raut सरकार का हिस्सा नहीं है।
ठीक है, ठीक है। रो, रोहित भाई जरा ये नॉटी स्पोक्स पर्सन की आवाज को कम कर दो प्लीज। संजय भाई, मैं इनसे उलझ, ये पिता जैसे हैं, मैं इनसे उलझना नहीं चाहता हूं। मुझे विषय को रखने दिया जाए, गंभीरता के साथ रखने दिया जाए।
बोलिए बोलिए, बेटे को बोलने दो, बेटे को बोलने दो।
और देखिए, देखिए मैं दो तीन उदाहरण मैं बोल, हाँ thank you, thank you sir, thank you, thank you sir. मैं प्लीज बोल लूं, नहीं तो आप फिर मेरा जबड़ा भी तोड़ देंगे, कृपया करके बोलने दीजिए।
Sambit जी तीस सेकंड, तीस सेकंड में बात कंप्लीट कीजिए
रोहित जी मैं दो तीन, दो तीन उदाहरण देता हूं, दो तीन उदाहरण देता हूं।
जी।
देखिए ये वही महाराष्ट्र है जिसमें दिसंबर,
ये देखो प्रवचन नहीं चलेगा, ये प्रवचन करते,
रोहित जी मैं शांत बैठ जाता हूं,
ये प्रवचन करते।
किशोर जी, प्रवचन वाले भी हैं हमारे पास, वो अभी कनेक्ट हुए हैं, आचार्य प्रमोद कृष्णम, उनका प्रवचन भी सुनवाऊंगा अभी आपको, थोड़ा रुक तो जाइए।
अरे बाप रे,
प्रवचन वाले भी है, अभी रुक अभी रुक जाइए, बोलने दीजिए मुझे, अभी बोलने, अभी प्लीज बोलने दीजिए,
हाँ, प्रवचन वाले भी हैं हमारे पास, प्रवचन वाले भी हैं और दूसरे तरीके से जिनको प्रवचन समझ में नहीं आता हो वैसे समझाने वाले जीडी बख्शी जी भी हैं हमारे साथ। दोनों की बात आपको सुनवाऊंगा, लेकिन पहले आप दोनों की तो पूरी हो जाए कम से कम, आप दोनों का ही खत्म नहीं होने में आ रहा
आप प्लीज मैं बोल लूं प्लीज।
नहीं मैं बीच में नहीं बोलूंगा, मैं Sambit Patra के बीच में नहीं बोलूंगा।
तब से। हाँ प्लीज Sambit Patra तीस सेकंड है, फिर जीडी बख्शी और प्रमोद कृष्णम साहब के पास जाओ। बोलिए जल्दी Sambit Patra.
दिसंबर 2019 में हीरामणि तिवारी नामक व्यक्ति, उन्होंने भी इसी प्रकार से कुछ टिप्पणी की थी और जो कि बिल्कुल दायरे के अंदर था और एक कार्टून शेयर किया था।
अरे तिवारी ले आए, देखो अब क्या।
उनके बाल को मुंडवा उनके बाल को मुंडवा दिया गया, उनको घर से बाहर घसीट करके उनका बाल काटा गया। आप याद करिए दिसंबर 30 2019 को इसी महाराष्ट्र में एक नालायक शब्द किसने लिखा था कि uddhav thackrey जी नालायक सरकार चलाते हैं, सरकारी कर्मचारी है, मैं उनका नाम नहीं ले रहा हूं, घर के बाहर घसीट करके उनकी पिटाई की गई। 26 मई 2020, 2020 में, अभी कुछ दो तीन महीने पहले, सतीश पिंपरे और विवेक पांडे नामक दो व्यक्ति, उन्होंने फेसबुक में कोरोना को लेकर महाराष्ट्र जिस प्रकार लड़ाई लड़ रही थी उसके खिलाफ लिखा तो उनके दुकानों को पूरी तरह से तोड़ करके शिवसैनिकों ने धर दिया।
ठीक।
समीर ठाकर, समीर ठाकर नामक ट्विटर में एक प्रसिद्ध व्यक्ति हैं, बहुत सही सही टिप्पणियां वो ट्विटर में करते हैं और सजगता फैलाते हैं। समीर।
नमस्कार, मैं हूँ अंजना ओम कश्यप। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूँ ही देखते रहिए Aaj Tak और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।